नमस्कार प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो आज की वर्कशीट यानी कि Worksheet 122 जो कि इंग्लिश की वर्कशीट होने वाली है हमारी क्लास फाइव की, आज हमारे सामने है। चलिए इसको देखते हैं एक बार इसमें क्या है। तो यहाँ पे कुछ रेड लाइट हमें दिखाई गई है और यहाँ रोड पर व्हीकल्स दिख रहे हैं। यहाँ पर कुछ पॉल्यूशन के बारे में पोस्टर हैं और यहाँ हमें कुछ लिखना है और ये शब्दों को इस्तेमाल करना है। चलिए देखते हैं, पढ़ते हैं। Dear students, hope you are all doing fine. Have you seen volunteers holding posters requesting motorist to switch their engines off at red light in Delhi these days? यानी कि क्या आपने वॉलंटियर्स कौन होते हैं जो खुद बिना किसी के कहे खुद ब खुद काम करते हैं। सड़कों पर ऐसे लोग आ जाते हैं, दूसरों को क्या कहते हैं कि आप अपनी गाड़ी का इंजन ऑफ कर दीजिए रेड लाइट पर, खुद ही बोलने आ जाते हैं, उनको किसी ने कहा नहीं है। क्या आपने उनको देखा है? इन दिनों बहुत आते हैं। Why are they requesting people to do so? वो लोगों से ऐसी रिक्वेस्ट क्यों कर रहे हैं? Does this exercise have anything to do with the increasing air pollution in Delhi? क्या इस एक्सरसाइज से रिलेशन है, क्या कोई ताल्लुक है एयर पोल्यूशन से? थिंक डीपली, इसके बारे में काफी गहराई से आपको सोचना है। And write down a paragraph, और एक पैराग्राफ लिखना है with the help of the words and phrase given below, जो कि वर्ड और ग्रुप ऑफ वर्ड फ्रेज होते हैं। ग्रुप ऑफ वर्ड फ्रेज का मतलब है जैसे बहुत सारे वर्ड, जैसे हम यहाँ देख रहे हैं ये बहुत सारे वर्ड हैं तो ये फ्रेज हो गया, ये यहाँ पे एक एक वर्ड है तो ये वर्ड्स हो गए हमारे। तो ये वर्ड्स और ये फ्रेज का इस्तेमाल करके हम पैराग्राफ बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आपको सारे वर्ड या सारे फ्रेज इस्तेमाल करने हैं, और ज़रूरी नहीं है कि जो आप वर्ड और फ्रेज इस्तेमाल करना चाहते हैं वो यहाँ पे दे रखा हो, आप कुछ अपने मन से बना के भी लिख सकते हैं। और आप उस पैराग्राफ का अपना नाम भी दे सकते हैं पोल्यूशन से रिलेटेड अगर है तो। तो जो हिंट बॉक्स में हमने फ्रेज या वर्ड्स दे रखे हैं उसको इस्तेमाल करते हुए पैराग्राफ क्या लिखना है कि how switching off the engine at red light for a limited time can be of help to our city, कि कैसे अगर हम इंजन बंद रखें तो हमारे सिटी की हेल्प हो सकती है एनवायरनमेंट को साफ रखने में। तो इसके बारे में हमें पैराग्राफ लिखना है। तो एक पैराग्राफ जो बन सकता है वो यहाँ पे हमने बनाया है। आप कोई दूसरा पैराग्राफ अपने हिसाब से कोई दूसरे वर्ड्स का इस्तेमाल करते हुए दूसरा पैराग्राफ बना सकते हैं।
Every morning a lot of traffic is there on roads of Delhi. The engines of vehicles release harmful smoke in air even when the engine is on and the vehicle is not moving at a red signal. यानी कि जब रेड सिग्नल पे व्हीकल होते हैं, जब मूव नहीं कर रहा होता, रेड सिग्नल पे व्हीकल रुका होता है, तो भी इंजन ऑन होने के कारण धुआं निकलता रहता है। The fumes of smoke mix with fog, यानी कि वो जो छोटे-छोटे कण हैं धुएँ के, वो फॉग के साथ मिक्स हो जाते हैं। हम सर्दियों में देखते हैं फॉग होती है हवा में, तो फॉग के साथ मिक्स होके वो क्या बना देते हैं, स्मोक। फॉग के साथ मिक्स होके स्मोक बना लेता है। This smog is very harmful and can cause difficulty in breathing. और इस ये हार्मफुल है यानी कि बहुत हानिकारक है। क्या हानि होती है इससे? सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, डिफिकल्टी हो सकती है ब्रीदिंग में। और बर्निंग सेंसेशन इन आईज, आँखें जलना शुरू कर देती हैं। So engine should be switched off when at the red signal and switched on at the green signal. यानी कि जब रेड सिग्नल हो तो इंजन को बंद कर देना चाहिए ताकि धुआँ निकलना बंद हो जाए, और जब ग्रीन सिग्नल हो तो ही इंजन को ऑन करना चाहिए। This will also save fuel and money. इससे हमारा फ्यूल भी बचेगा और हमारे पैसे भी बचेंगे। People of Delhi will be happy and prosperous only without pollution. तो यहाँ के लोगों को कब खुशी मिलेगी? जब यहाँ का पोल्यूशन खत्म होगा, यानी कि जब यहाँ पोल्यूशन नहीं होगा, without pollution. It is responsibility of every citizen. ये हर सिटीजन की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, यानी कि हर नागरिक की रेस्पॉन्सिबिलिटी है। क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी है? To care and keep our environment clean, यानी कि अपने पर्यावरण यानी कि अपने आसपास के वातावरण के बारे में केयर करनी है, उसकी उसकी देखरेख करनी है और उसको कैसा रखना है, क्लीन रखना है, सेफ रखना है और हेल्दी रखना है।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कुछ डाउट्स अभी भी बाकी हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।